इस total process के days अलग अलग होते हैं कुछ लड़कियों के लिए 21 days का और कुछ लड़कियों के लिए 35 days का भी हो सकता है अपने health और अपने जानकारी के लिए अपने cycle का track रखना बहुत ज़रूरी है आज हम बात करेंगे एक average menstrual cycle की जो की 28 दिन का होता है पर ये कैसे करते हैं? अरे, मैं हूँ ना? आपके menstrual cycle के starting आपके periods के पहले दिन से गिनी जाती है और खतम होती है आपके अगले periods के होने के एक दिन पहले जिनका menstrual cycle 28 दिन का होता है उनका ovulation time पीरज शुरू होने के लगभग 14 दिन बाद होता है For example, अगर आपके periods तीन फरवरी को हुए तो उसके बाद 14 दिन गिनो, 17 फरवरी ये है आपकी ovulation की date